हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको लेके चलूँगा दिल्ली से LADAKH, जो कि लैंड ऑफ हाई पासेस या फिर रूफ ऑफ द वर्ल्ड के नाम से भी जाना जाता है। और मैं सारी डिटेल्स आपको दूंगा सिर्फ 10 मिनट में, जिसमें रहना, खाना पीना, बजट, एक्यूट माउंटेन सिकनेस सब कवर्ड होगा। तो चलो ये वाली वीडियो अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये जो मैप आप देख रहे हो ये हमारा रूट प्लान था, ये सर्किट पूरा हमने किया था। एंड जो राइट में दिख रहा है वो अभी का इस वीडियो का मैप है from Delhi to Leh via Manali, जो हम कवर करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो then I will definitely request you to please like, share and subscribe to my channel. Video end तक ज़रूर देखना, तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी रिगार्डिंग एवरीथिंग जो LADAKH जाते टाइम पे हर एक इंसान ढूंढता है। दिल्ली से मनाली तक की रोड बहुत अच्छी थी, हमें कोई दिक्कत नहीं आई थी इस रास्ते में। मनाली तक ऐसी ही रोड्स थी। ये हम ऑलमोस्ट सुंदरनगर के पास पहुंचने वाले थे। अच्छा, वन मोर थिंग, जिस टाइम पे हम गए थे सो मेन मनाली वाला जो रोड था दैट वाज क्लोज बिकॉज, uh, वहाँ पे लैंडस्लाइड्स बहुत ज़्यादा हो गई थी एंड बारिश हो रही थी। तो ये आपको ना एक फैक्टर इन करके रखना पड़ेगा हमेशा, बिकॉज एक alternative route and buffer days आपको रखने ज़रूरी हैं इस ट्रिप के लिए। सो ये फिर हमने गूगल के थ्रू एंड लोकल से पूछ करके सेकंड रूट उन्होंने हमें जो बताया था उसके थ्रू हम गए हैं, जिसकी वजह से आपको जो रोड्स हैं ये थोड़ी पतली दिख रही हैं।
हमारा स्टे था अलियोर ग्रैंड मनाली में, जिसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल रखी है, आप वो सर्च करके देख सकते हो डिटेल में। दिल्ली से मनाली के रास्ते में आपको खाने पीने के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और उसकी कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। This is like a very fantastic and a fabulous place to stay. And Atal tunnel के पास था तो हमारे अगले दिन के रूट में भी एन रूट ही था। यहाँ से jispa की ड्राइव है सेकेंड डे की हमारी, जो दो घंटे की है, बट नेक्स्ट डे jispa में हमने ज़्यादा टाइम देना प्रेफर किया ताकि हमारी बॉडी एक्लेमेटाइज हो पाए अच्छे से, जो बहुत ज़रूरी है इस ट्रिप के लिए।
So now we start our day two from Manali. तो अटल टनल के थ्रू जाना हमने प्रेफर किया। यहाँ पे चेकिंग के लिए वो रोकते हैं आपकी कार को। हमने रोहतांग को बाईपास किया बिकॉज रोहतांग से दो घंटे और लगते हैं और हमने रोहतांग ऑलरेडी कवर कर रखा है पहले अपने ट्रिप्स में। And this tunnel was something which we were planning to cover because ये नई नई खुली थी एंड हमने इसमें कभी ट्रैवल किया नहीं था।
टनल को क्रॉस करते ही दूसरी साइड एलिवेशन बढ़ने लगती है बहुत जल्दी। रोड कंडीशंस अच्छी हैं jispa तक, और ऐसा कुछ व्यू है जब आप इस टनल से बाहर निकलते हो दूसरी साइड पे। तो
इस ब्रिज से राइट का रास्ता जाता है स्पीति वैली की तरफ एंड लेफ्ट का जाता है टुवर्ड्स LADAKH. अगर आप बोर्ड को ध्यान से देखोगे, मैंने थोड़ी सी, अ, स्लो भी कर दी है स्पीड यहाँ पे, अगर आप पढ़ोगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये रूट कहाँ जाता है। लेफ्ट, तो अभी हम लेंगे left towards Ladakh. Most important भाई, तांडी पे तेल डलाना मत भूलना क्योंकि इसके बाद कहीं फ्यूल पंप नहीं मिलने वाला है। रोड कंडीशंस की बात करें तो अब तक रोड कंडीशंस हमें अच्छी मिली हैं। दिस वाज तांडी ब्रिज, जिसकी फ़ोटो भी मैंने आपको दिखाई।
और अब लैंडस्केप धीरे धीरे आप देखोगे तो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। ये है jispa हमारा स्टे जो आपको दिख रहा है सामने, एंड राइट में these were the mountains. ये बहुत सुंदर लग रहा था यहाँ पे। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हमने और भी कुछ कुछ फन एक्टिविटीज़ की थी। So Jispa was around ten thousand five hundred feets elevated. तो हमारा रुकने का रीज़न यही था कि हम बॉडी को एक्लेमेटाइज होने के लिए टाइम दें। तो दो घंटे की ड्राइव थी, बट उसके अलावा फुल डे हमारा यहाँ पे रेस्टिंग डे था फॉर एक्लेमेटाइजेशन। ये रिवर बेड एरिया है, यहाँ पे हमने खूब सारी मस्ती की थी। आप अपनी कार लेके जाओ and proper river bed area यार। एंड बेस्ट पार्ट is कि uh, बहुत भीड़ नहीं थी या बहुत लोग नहीं थे, तो आप आराम से वहाँ पे रिलैक्स कर सकते हो। थोड़ी सी पार्टी कर लो, थोड़ी देर वेदर एंजॉय कर लो, थोड़ी देर जो व्यू है वो देखो आप, वो भी अभी आपको मैं दिखाऊंगा। But this was worth it यार, मतलब बहुत मज़ा आया था यहाँ पे। बट एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा jispa में ज़्यादा एग्जर्ट मत करना अपनी बॉडी को, because आप हाई ऑल्टीट्यूड पे आ चुके हो, ठीक है। सो जो भी करना आराम से करना, धीरे करना, बिना एग्जर्ट किए करना। पानी पीना हमेशा याद रखना, क्योंकि अगर पानी नहीं पियोगे तो एक्यूट माउंटेन सिकनेस आपको पक्का होगी। और अगर मेडिकेशन की बात करें तो आप डायमॉक्स टैबलेट ले सकते हो एक दिन पहले से jispa आने के, उससे भी आपको काफ़ी हद तक ए एम एस नहीं होने के चांसेस होते हैं, ऐसा मैंने सुना है जिन लोगों ने उसको लिया है। आप गार्लिक भी खा सकते हो ताकि आपको एक्यूट माउंटेन सिकनेस ना हो। और ये यार कार का ना मैं फ़ैन हो गया, मतलब इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस थी इस कार की इस पूरे ट्रिप पे। I I never expected, more than expectation कह सकते हो इस कार की परफॉर्मेंस रही थी। डे थ्री से फिर हमने स्टार्ट किया था टूवर्ड्स leh, बट यहाँ से आप पाँच बजे तक का टारगेट रखो निकलने का, लेटेस्ट बाई सिक्स, because ये दस घंटे तो मैंने लिखा है, बट ये बारह घंटे भी हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आपको कहीं लैंडस्लाइड या कहीं कंस्ट्रक्शन ना मिले, या फिर कहीं सड़क की कंडीशन बहुत ही ख़राब हो। कभी-कभी कार्स भी जो है या ट्रक्स भी फंस जाती है इसमें, तो वो फिर वो जब तक क्लियर नहीं होता तब तक ट्रैफिक रुक जाता है। ये फिर पहला पॉइंट आया था जिंगजिंग बार, जो कि एक बहुत अच्छी जगह थी। व्यू देखो यार, मतलब इस पूरे रूट पे तो मैं यही बोलूँगा वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, और तुम्हें व्यू एक से बढ़कर एक मिलेंगे और हर व्यू अलग मिलेगा पिछले व्यू से। ये बेस्ट ब्यूटी थी इस पूरे ट्रिप की। सो आफ्टर जिंगजिंग बार हमने क्रॉस किया है ये पागल नाला। अगेन सुबह निकलने का मेन रीज़न यही है, कोई भी वाटर क्रॉसिंग या इस टाइप का जो भी एरिया या पैसेज होता है वहाँ पे आपको पानी बहुत कम मिलेगा, क्योंकि ग्लेशियर्स कम मेल्ट होते हैं सुबह सुबह एज़ कंपेयर टू दिन में। तो जैसे जैसे लेट होगा, जैसे जैसे धूप आएगी, वैसे वैसे पानी बढ़ता जाएगा। सो सुबह आपके लिए ड्राइव भी ईजी हो जाती है। सिंस इस वाले ट्रिप पे LADAKH तक मैं और वाइफ हम दो ही लोग गए थे, तो हमने प्रेफर किया कि थोड़ा सा सेफ़ होकर के चलें एंड टाइम को अधर करें ताकि टाइम से हम लोग पहुँचें एंड ऑब्स्टेकल्स थोड़े कम मिलें। सो आफ्टर this पागल नाला baralacha pass की एसेंट स्टार्ट होती है। वो पूरा रास्ता ऐसा ही है टिल पास, ठीक है। आप साइड में मत देखना बस, नहीं तो आपको सच में बहुत डर लगेगा। और यहाँ ऑल्टीट्यूड धीरे धीरे तेरह चौदह हज़ार फीट हो जाता है। फाइनली baralacha pass पर जब आप पहुँचते हो, this is the Baralacha pass at fifteen thousand nine hundred and ten feets.
ये क्रॉस करने के बाद उसका डिसेंट है। तो बारालाचा के बाद अब हम जा रहे हैं टुवर्ड्स sarchu. ये भी एक एरिया है and till Sarchu road conditions are very very bad. अभी कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है, प्लस बहुत जगह स्लश मिलेगा आपको, बहुत जगह आपको पता ही नहीं होगा रोड है कहाँ, मतलब आपको बहुत देख के कार चलानी होगी। एंड uh, यहाँ पे आपको दूर दूर तक ना बंदा ना बंदे की जात कोई नहीं दिखेगा। तो please be very cautious and very careful while driving. कुछ बेसिक चीज़ कार की ज़रूर रख लेना, जैसे टायर इन्फ्लेटर रखना, पंचर किट ज़रूर रखना, ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपके पास होनी चाहिए इस ट्रिप पे। एंड येस, ऐसे ब्रिजेस जो आएंगे बहुत धीरे गाड़ी चलाना इन पे, और ऐसे रास्तों पे तो स्पेशली बहुत देख के चलाना, क्योंकि कोई भी छोटा पत्थर जो होगा वो इतना बारीक होता है ना यहाँ पे, और मिट्टी के अंदर होगा, आपको दिखेगा भी नहीं, वो आपके टायर को एक सेकंड में पंचर कर देगा। तो टायर की कंडीशंस देखना आपकी कार की अच्छी होनी चाहिए। कार की भी एक बार आप जनरल चेकअप चाहो तो करवा लेना आने के पहले, कि आप इन जगहों पे एटलीस्ट ना फंसो, because यहाँ पे मदद आने में भी टाइम लगता है। डिपेंड्स कि दूसरी गाड़ी कब आ रही है। मतलब आप इस वीडियो में ही देखोगे आपको समझ में आएगा, दूर दूर तक कोई नहीं दिखेगा आपको इतनी जल्दी। तो फाइनली अब हम sarchu पहुँच गए हैं। sarchu क्रॉस करने के बाद आता है घाटा लूप्स। ये 21 हेयर पिन बेंड्स हैं जिसको घाटा लूप्स बोलते हैं, और इसके ऊपर ये एंड होता है nakeela pass पे। सो ओ ये देखो, जैसे मैं कह रहा हूँ आपको बहुत केयरफुली ड्राइव करना है, यहाँ कोई एरर का चांस नहीं है आपके पास। आप सीधा नीचे जाओगे, वो भी पंद्रह से सोलह हज़ार फीट, तो आप सोच लो क्या होगा उसके बाद। सो दे ये देखो, ये व्यूज़ है यहाँ के। ये ऊपर से हमने एक इसका टॉप व्यू लिया था घाटा लूप्स का, and this is Nakeela pass at 15,547 feets. तो अब आप ध्यान दोगे अगर आफ्टर मनाली सारे हाई ऑल्टीट्यूड पासेज हैं। ये एक पास था जिसमें कम से कम आधी से एक फीट की मिट्टी थी, लिटरली लूज मिट्टी थी। तो आपको बहुत ध्यान रखना होगा मोमेंटम का कार का ऐसे रास्तों पे कि वो बीच में ना रोकना कार अपनी, वरना फंस जाओगे बॉस, और कोई नहीं है वहाँ पे तुम्हें हेल्प करने वाला। ऐसे रास्तों में आप हमेशा ध्यान रखना, अपने टर्न का वेट करना। अगर सामने वाली कार जा रही है उसको जाने दो, तब आप जाओ, because again आपको मोमेंटम नहीं रोकना है। तो जब तक सामने आपको क्लियर व्यू ना मिले पूरे रास्ते का, तब तक कार आगे मत बढ़ाना। फिर ये थोड़े दूर का हमें टारमैक मिला था at least till lachungla pass, which was good. Again ये हमें एक्सयूवी वाले भाई फिर से मिल गए थे, इनसे अच्छी बात भी हुई थी हमारी, एंड ये जयपुर से आए थे ट्रैवल करने LADAKH. सो ये अगेन अब हम एसेंट पे हैं towards lachungla pass, and this was at 16,616 feet. अब ये देखो जो मैंने कहा था रास्ते में लैंडस्लाइड मिल गई। तो अब यहाँ पे हमें डेढ़ से दो घंटे लगे थे और कोई रास्ता नहीं है बॉस, वेट करना पड़ेगा।
उसके बाद ये नज़ारे मिले थे आपको। इसको कहते हैं more plains. यूजुअली यहीं पे सारी शूटिंग होती है बॉलीवुड मूवीज़ की या जो भी मूवीज़ की शूटिंग हो रही होती हैं। वेरी गुड एरिया, बट जगह के हिसाब से मत जाना भाई, ये सत्रह हज़ार फीट की ऑल्टीट्यूड पे है, ठीक है। सो आपको ए एम एस के चांसेस हर जगह हैं। तो आफ्टर more plains आता है tanglangla pass, जो कि अब थर्ड हाईएस्ट पास हो गया है। फर्स्ट उमिंगला हो गया है, second Khardungla and then third is now Tanglangla pass, जो कि सत्रह हज़ार पाँच सौ बयासी फीट की हाइट पे है। And this is quite high. कितना हाई है आपको मैं इस फोटो से दिखाता हूँ। सारे पहाड़ नीचे दिखेंगे भाई, कोई भी इससे ऊंचा पहाड़ नहीं दिखेगा आपको इस जगह पे जब जाओगे तो। आप सामने देखो व्यू, आपको समझ में आ जाएगा कि आप कितने नीचे हो अभी, <laughs> ठीक है। और नीचे तो मत देख लेना बिल्कुल भी, वरना कार नहीं चला पाओगे, ये फिक्स बात है। यहाँ पे सिर्फ आर्मी मिलेगी and literally hats off to the Indian army यार, मतलब ऐसे टेरेन में, और आई I just मतलब सीरियसली हैट्स ऑफ यार, जिस तरह से वो मैनेज कर रहे हैं और चीज़ों को देख रहे हैं हमारे लिए। ये rumste का एरिया था। अब ऐसी रोड ही आपको मिलेगी LADAKH तक। This is approximately fifty kilometres from Ladakh and मक्खन सड़क है यार यहाँ पे। यहाँ से फिर आपको अगेन कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहाड़ देखो, अगेन ये लैंडस्केप देखो। This is on the outskirts of Leh city, just Leh के आउटस्कर्ट्स पे हम, मतलब जस्ट डिस्ट्रिक्ट में हम एंटर किए थे और यहाँ से फिर आगे हम बस सिटी की तरफ जा रहे थे। यहाँ से I think दस पंद्रह नहीं नहीं आए बीस पच्चीस मिनट का रास्ता था। सो ये अब हम सिटी के अंदर हैं। वो ऊपर आपको शांति स्तूपा दिख रहा है। हमने जो स्टे लिया था वो शांति स्तूपा के पास ही लिया था। That was a very good hotel and rooms बहुत अच्छे थे इसके भी। बजट की बात मैं लास्ट में करूँगा सारी चीज़ों की। सो, आप वहाँ पे पूरी डिटेल आपको मिल जाएंगी स्टे का एंड एवरीथिंग, कितना कहाँ पे कॉस्टिंग था एंड फूड का। This was hotel oriental जो हमना हमारा leh का स्टे था and this is the view from our room. उसके बाद हम वहाँ पे tibetankitchen गए थे। यहाँ पे मटन कोथाई एंड चिकन साबा गुलाब, ये ज़रूर खाना बहुत बढ़िया है। एंड सेम वेज में भी आपको मिल जाएगा ऑप्शन अगर आप वेजिटेरियन हो तो। It is worth having. And uh, ये शांति स्तूपा है वहाँ का सबसे इम्पॉर्टेंट जो एक what should I से एक आइडल है या एक मॉन्यूमेंट है वहाँ का। ये पूरे की पूरी leh सिटी का व्यू आपको दिख रहा है। अब देखो दूर दूर तक सिर्फ बंजर पहाड़ और जो ग्रीनरी दिख रही है वो leh सिटी के अंदर की ग्रीनरी है। leh का ऑल्टीट्यूड है अराउंड 11,000 फीट। ये हमने lamayuru से याक चीज़ पिज़्ज़ा एंड एप्रिकॉट खाया था।
तो अब आते हैं मुद्दे की बात पे कि खर्चा कितना हुआ था इसमें। तो अप्रॉक्सीमेटली अगर कहूँ तो पच्चीस हज़ार का खर्चा आप मान के चलो दिल्ली से leh तक पहुँचने में हमें आया था। उसका ब्रेकअप मैं दे दे रहा हूँ, ये आप स्क्रीन पॉज करके एक बार देख सकते हो इसको।
एक्यूट माउंटेन सिकनेस के ऊपर भी मैंने बीच में एक जगह इन्फॉर्मेशन शेयर की थी, वो मैं दोबारा डाल दे रहा हूँ, प्लीज़ उसको आप पॉज करके अच्छे से पढ़ना। And yes, acute mountain sickness को बिल्कुल भी लाइटली मत लेना। एक चीज़ और, बहुत लोग jispa की जगह sarchu में रुकते हैं, बट आप वो मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है मत करना, क्योंकि sarchu साढ़े चौदह हज़ार फीट के ऑल्टीट्यूड पे है और jispa साढ़े दस हज़ार फीट के ऑल्टीट्यूड पे है। आप मनाली से आ रहे होगे जो लगभग आठ हज़ार फीट से भी नीचे के ऑल्टीट्यूड पे है, तो आपकी बॉडी एकदम से उतने हाइट पर जाके एक्यूट माउंटेन सिकनेस की टूवर्ड्स प्रोन होगी। jispa में आपकी बॉडी के एक्लेमेटाइज होने के चांसेस ज़्यादा हैं as compare to Sarchu, and A M S के चांसेस थोड़े कम होंगे एज़ कंपेयर टू sarchu. तो ये था इस वीडियो में मेरी तरफ से एक छोटा सा brief to go to Ladakh. भी डाउट हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में डाल दो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। And please don't forget to like, share and subscribe to my channel.